नमस्कार दोस्तों, Shekhawati University ने जो सप्लीमेंट्री की एग्ज़ाम है उनकी डेट है वो घोषित कर दी है। जो कि टाइम टेबल आपका टाइम टेबल है वो जारी कर दिया गया है। आपकी एग्ज़ाम बाईस से बाईस जनवरी से सत्ताईस जनवरी तक चलेगी और इनका रिजल्ट है लगभग पंद्रह से बीस दिन के अंदर रिजल्ट है इनका घोषित कर दिया जाएगा। तो आपको supplementary exam ke liye किस प्रकार पढ़ना है, दस बारह दिन के अंदर पास पेपर पास करने के लिए आपको किस प्रकार पढ़ना है, तो सबसे पहले और पास होने के लिए कितने नंबर आपको चाहिए होते हैं वो लाने हैं। तो मैं सबसे पहले आपको ये बताऊं और admit card है आपके कब जारी होंगे वो बात मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको काम की बात है वो बता देता हूं कि आपको किस प्रकार पढ़ना है। BSc, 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 BA और बीकॉम, बीएससी, बीए और बीकॉम पार्ट तीनों के लिए फाइनल वाले थर्ड ईयर वाले हैं उनके लिए पढ़ने का तरीका बताता हूँ किस प्रकार आपको पढ़ना है। तो आपके पास जो भी सीरीज़ है, जो भी आपके पास सीरीज़ है या फिर बुक है तो और ही अच्छी बात है। सीरीज़ के अंदर जो इंडेक्स के अंदर जो मोस्ट क्वेश्चन दिए हुए हैं, जो कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं, जिन जिन सालों में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं, आपको सबसे पहले तो वो पढ़ने हैं। और जो एग्ज़ाम हुई है पहले, जो एग्ज़ाम हुई है 2021 के अंदर जो एग्ज़ाम हुई थी वो पेपर है, तो वो पेपर आपको पढ़ लेना है पूरा, उसी के आधार पर पूरा पैटर्न आएगा, उसी के आधार पर पूरा पेपर आएगा। तो आपको वो पढ़ना है, सीरीज पढ़ लेनी है, सीरीज में वो मोस्ट क्वेश्चन है वो पढ़ लेने हैं। और जो कि वो प-, जो पीछे पेपर हुए हैं, जो पीछे पेपर हुए हैं उनमें जो क्वेश्चन आए उनको आपको सोल्व कर लेना है, पढ़ लेना है। ये बीएससी, बीए, बीकॉम तीनों के लिए यही फॉर्मूला है पढ़ने का। आपको 10-12 दिन में पेपर पास हो जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है, आराम से पेपर पास हो जाएगा। आप तो बेझिझक एग्ज़ाम देकर आना, अच्छे से पढ़ लेना जो बता रहा हूँ वो। और आपको पेपर है, एग्ज़ाम के टाइम है, आपको पेपर है वो प्रोवाइड करा दिया जाएगा। जो प्रकाश बाजिया सर हैं उनका जो पेपर आता है लगभग, लगभग 60 से 70% तक कवर कर देता है, तो आपको वो प्रोवाइड करा दिया जाएगा। वो पढ़ लोगे तो आप आराम से बेझिझक पास हो जाओगे। और आपको 10 से 12 दिन के बीच में जो ये बचा है, 10 से 12 दिन बचे हैं, उनके बीच में आपको ये पढ़ लेना है। मैंने बताया है ये फॉर्मूला पास होने का बेस्ट तरीका है। मैं आपको बताता हूँ कि admit card, admit card कब जारी होंगे। तो admit card हैं आपके, admit card हैं वो जारी एग्ज़ाम के 5 से 7 दिन पहले, एग्ज़ाम के पाँच से पाँच से सात दिन पहले एग्ज़ाम के जारी कर दिए जाएंगे admit card. जैसे ही admit card जारी होंगे आपको सूचित कर दिया जाएगा। अब आपको पास, पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए, मिनिमम नंबर है जो मार्क्स हैं मिनिमम वो कितने चाहिए। तो बीएससी के लिए, तो बीएससी के लिए बीएससी के लिए, बीएससी पार्ट थर्ड के लिए जो आपको पास के लिए जो फिजिक्स के अंदर आपको पास होने के लिए तीनों पेपरों में छत्तीस चाहिए होते हैं, एसआई केमिस्ट्री में भी छत्तीस चाहिए होते हैं और मैथमेटिक्स के अंदर आपको चौवालीस नंबर पास होने के लिए चाहिए होते हैं तीनों पेपरों के अंदर। तो फिजिक्स में आपको दो दो पेपर का आपने सप्लीमेंट्री का फॉर्म लगाया है, हाँ, तो आपको दो के अंदर कम से कम आपको चौबीस से पच्चीस नंबर पास होने के लिए चाहिए, ऐसा ही केमिस्ट्री में है। और और मैथमेटिक्स में आपको पास होने के लिए मिनिमम अड़तीस नंबर पास होने के लिए आपको लाने होंगे। और आपने सप्लीमेंट्री का इनका दो दो पेपरों का ही आपका सप्लीमेंट्री का फॉर्म लगा है। और इसी प्रकार से बीए और जो बीकॉम है उनका भी है, क्योंकि बीए के लिए हैं जो पेपर हैं, दो पेपर होते हैं, सौ सौ नंबर के होते हैं। आपको एक पेपर में आपको एक पेपर में छत्तीस नंबर चाहिए होते हैं और दोनों पेपरों में आपको बेहतर नंबर पास होने के लिए चाहिए होते हैं। तो इसी प्रकार तो सप्लीमेंट्री पास होने के लिए आपने सप्लीमेंट एक सब्जेक्ट का आपका फॉर्म लगाया तो आपको पास होने के लिए छत्तीस नंबर लाने। सेम प्रोसेस बीकॉम वालों के लिए, उन्हीं को भी इसी प्रकार से पढ़ना है और पेपर इसी प्रकार डिवाइड किए गए हैं उनके भी लिए नंबर पास होने के लिए इसी प्रकार डिवाइड किए गए हैं नंबर। तो थैंक्स, धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। जो शेखावाटी यूनिवर्सिटी की जितनी भी अपडेट है मैं आपको टाइम टाइम पर देता रहूँगा। थैंक यू, धन्यवाद।